सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं आपकी हिंदी और योगा टीचर और आपकी करियर सलाहकार। प्यारे बच्चों, काफ़ी दिनों से B.P.Ed के बच्चे और M.P.Ed के बच्चे मुझसे काफ़ी नाराज़गी दिखा रहे थे कि मैम आप हमारे लिए कोई वीडियो नहीं बनाते, हमारी कोई हेल्प नहीं करता। तो प्यारे बच्चों, प्लीज़ नाराज़ मत होइए। आज का वीडियो होने वाला है आप ही के लिए, जो भी बच्चे साल 2023 में CUET entrance exam देने जा रहे हैं तो उनके लिए वीडियो है, क्योंकि बच्चों के डाउट है कि मैम हमारा Paper Code क्या है, क्योंकि इस बार हर पेपर के लिए एक अलग-अलग कोड दिया गया है। तो आज के वीडियो में मैं आपको Paper Code भी बता दूंगी, आपका सिलेबस भी बता दूंगी और कौन-कौन बच्चे इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि जो CUET की जो अंतिम तारीख है वो है 19 अप्रैल। तो इसमें M.P.Ed वाले बच्चों का भी कवर होगा, दोनों चीज़, सिलेबस सब कुछ, कोड, और B.P.Ed वाले बच्चों का तो होगा ही होगा, ठीक है। और इसके साथ साथ ये कहना चाहती हूँ कि इस चीज़ को अच्छे से समझाने के लिए मैंने uttarakhand की जो Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal University है उसके सब्जेक्ट मैपिंग लिस्ट को लिया है। तो सब्जेक्ट मैपिंग लिस्ट बच्चे वो चीज़ है जो कि आपको हेल्प करेगा कि आपके कोर्स का जो कोड क्या है, सिलेबस पढ़ना क्या है, वो सारी चीज़ें उसमें दी गई है, ठीक है। जो भी बच्चे साल 2023 में CUET entrance exam दे रहे हैं फिजिकल Education B.P.Ed के लिए या M.P.Ed के लिए, आप निश्चित रूप से मेरे इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करके भी जा ही सकते हैं। और करियर हेल्प चाहिए तो 99 रुपीज़ पे करके, जो कि 3 महीने के लिए वैलिड होगी, मुझसे कोई भी करियर हेल्प ले सकते हैं। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। तो प्यारे बच्चों, ये है वो पीडीएफ जिसे कि हम CUET subject mapping list के नाम से जानते हैं, यानी कि इसमें आपका जो सब्जेक्ट है, कोड है और क्या क्वेश्चन पेपर वगैरह है उसके बारे में आपको आइडिया मिल जाएगा, जो कि आपने तैयारी करनी है। तो जैसा कि आज का वीडियो है फिजिकल Education के बच्चों के लिए बारे में, तो सबसे पहले बात तो मैं ये बता देती हूँ कि ये जो पीडीएफ है मेरे टेलीग्राम चैनल से भी मिल जाएगा। टेलीग्राम का चैनल का लिंक, मेरे Instagram का लिंक, मेरे Facebook पेज का लिंक, मेरे YouTube चैनल का लिंक, एक लिंक दिया है वहाँ पे जिसमें लिखा है one link for all link, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे लिंक में आपको कनेक्ट कर देगा, ठीक है। तो समझ लेते हैं कि आपने क्या-क्या इसमें देखने वाली बात है कि जो आपने ध्यान रखना है फॉर्म को भरते समय। सबसे पहले तो फॉर्म आपको पता है कि 19 अप्रैल इसकी लास्ट अंतिम तिथि है। और देखिए जो फिजिकल Education वाले जो बच्चे हैं उनका जो कोड है वो है COQP11, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट मैपिंग लिस्ट है ये है आपकी uttarakhand की हेम Hemvati Nandan Bahuguna Garhwal University की। तो COQP11 जो कोड है वो मोस्टली जितने भी फिजिकल Education B.P.Ed इत्यादि जो बच्चे कर रहे हैं उनके लिए यही कोड है। फिर इसके अलावा भी अगर आप कोई दूसरी यूनिवर्सिटी टारगेट कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, सो that कि मैं भी उनका जो कोड है वो चेक करके या उनका क्या एग्जाम पैटर्न है वो सब आपको बता सकूँ, ठीक है। देखिए अब आपने इसमें पढ़ना क्या क्या है ध्यान से सुन लीजिए। पैटर्न जो होगा 300 comprising of English and Hindi, general knowledge, computer basic, general aptitude and logical reasoning, यानी कि आपका पेपर भी 100 नंबर का आएगा, ठीक है। 400 नंबर के पूरा पेपर, क्वेश्चन पेपर नहीं, 100 क्वेश्चंस आएंगे और 400 नंबर का आपका पूरा पेपर होगा। तो कहने का मतलब ये है कि जो प्रत्येक प्रश्नों का आंसर होगा वो होगा आपका 4 नंबर का, ठीक है।
अब इसमें जो क्वेश्चंस आएंगे नॉर्मली, बाकी जो अगर आप देखेंगे ना, जो अभी एग्ज़ाम हो रहे हैं उनका जो पेपर है वो दो भागों में डिवाइड है, पार्ट ए पार्ट बी। लेकिन आपके लिए ऐसा कुछ नहीं लिखा है, आपके लिए लिखा है सीधे पैटर्न थ्री। आपका पैटर्न थ्री फॉलो किया जाएगा, जिसमें कि आपका इंग्लिश या हिंदी होगा। तो बच्चे के पास चॉइस होगी कि या तो इंग्लिश में दे पेपर या हिंदी में दे, और मतलब इंग्लिश का जो जो पोर्शन होगा उसमें भी चॉइस होगी और हिंदी का जो पोर्शन होगा उसमें भी चॉइस होगी। तो आप जिस भी लैंग्वेज में निपुण है आप उसे चूज़ कर लीजिए। इसके अतिरिक्त जनरल नॉलेज आपसे पूछा जाएगा, कंप्यूटर बेसिक्स पूछा जाएगा, general aptitude and logical reasoning. तो कंप्यूटर बेसिक्स का जो है ना वो बेसिकली यही है कि जैसे जो एम एस ऑफिस, एक्सेल और पावर पॉइंट होते हैं ना, या basic hard hard board, keyboard से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना उसमें, जैसे कि उसमें कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि स्पेस बार किस लिए यूज़ किया जाता है, तो जैसे स्पेस बार तो नॉर्मल सी बात है, स्पेस को देने के लिए किया जाता है। ओके, अगर कर्सर को नीचे भेजना तो क्या यूज़ करते हैं, तो उसमें एंटर की। तो इस तरीके के छोटे छोटे मतलब क्वेश्चंस आते हैं जो कि मतलब आप उस समय सोच भी नहीं सकते कि ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो थॉरोली आप अपने कीबोर्ड को रीड कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे एरो की का किस लिए यूज़ होता है, क्वेश्चन मार्क कीज़ कहाँ पे होता है, एफ वन एफ टू का की का यूज़ किस लिए होता है। तो इस तरीके के छोटे मोटे क्वेश्चन आपके बेसिक कंप्यूटर से पूछे जाएंगे। General aptitude and logical reasoning में तो देखिए अप टू टेंथ तक का जो बेसिक मैथ्स होती है ना उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, रीजनिंग, लॉजिकल, जैसे आपके पास न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आ जाएंगे, डाइस के क्वेश्चंस आ जाएंगे, पैटर्न के क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो इनके लिए तो देखो आपको प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, उसी से आपका क्लियर हो पाएगा, ठीक है। अब कौन कौन बच्चा इसका आवेदन कर सकता है ध्यान से देख लीजिए। Bachelor degree in any discipline with fifty percent marks आपके होने चाहिए, and at least participation in inter college and inter zonal districts, ये जो है आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। और जो बच्चे S T S C other category के लिए और बैचलर उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंट है। ये सारा यहाँ पे इसमें स्पेसिफिकेशन लिया हुआ है, ठीक है। तो मतलब आपने जो B.P.Ed वाले बेसिकली फिजिकल Education वाले बच्चे, उनका जो है पार्टिसिपेशन ज़रूर होना चाहिए किसी ना किसी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, इन्होंने लिखा है जोनल जोनल लेवल पे और स्कूल कंपटीशन जो होते हैं ना उसमें, ठीक है। तो ये है बच्चों B.P.Ed वाले बच्चों के लिए। और M.P.Ed वाले बच्चों के लिए भी देख लेते हैं शॉर्ट में कि क्या है। वैसे तो ये देखिए एमपीए वाले बच्चों का जो कोड है वो है COQP18 physical Education। और इनका देखो इनका पेपर पैटर्न चेंज हो गया, जैसे ऊपर था ना केवल पैटर्न थ्री लिखा था, लेकिन M.P.Ed वाले बच्चों के लिए है twenty five general question and seventy five domain specific knowledge question. तो डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज का क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो आपका बेसिक जनरल नॉलेज आएगा इसमें, और आपका आएगा बेसिक न्यूमेरिक एबिलिटी आएगा इसमें, और आपके जैसे रीजनिंग इत्यादि के क्वेश्चंस आपके आ जाएंगे, ठीक है। तो एम एड का एग्ज़ाम कौन भर सकता है, जिन्होंने B.P.Ed किया हो और बैचलर ऑफ साइंस किया in health and physical Education with at least fifty percent marks आपका। तो जिस बच्चों का डाउट था कि मैम जिनका BSc health and physical education में है, क्या वो कर सकते हैं नहीं कर सकते? तो बिल्कुल वो बच्चे भी कर सकते हैं, ठीक है। Okay, the reservation seat S T S C O B C के लिए जो है वो एज़ पर गवर्नमेंट है और which ever applicable age limit जो है वो थर्टी फाइव ईयर्स तक है। तो ये दोनों मैंने बता दिया है बच्चों का, ठीक है। जो भी बच्चे B P Ed M P Ed में लेना चाहते हैं आप देख लीजिएगा अपना। और इस वीडियो को सुनने के बाद भी I don't think so कि कोई क्वेश्चन होना चाहिए। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे पूछ लीजिए। कोड को ध्यान से भरिएगा बच्चों। और बाकी ये है कि किसी को डायरेक्ट करियर हेल्प चाहिए तो वो भी मैं आपको दे दूँगी, ठीक है। उसकी फ़ीस है मात्र निन्यानवे रुपीज़ नाइन्टी नाइन है और जो कि वैलिड कर दिया है मैंने थ्री मंथ्स के लिए, ठीक है। तो I hope this video is definitely is going to help, आपको हेल्प करे। और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो लिंक मैंने बताया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे एक लिंक दिया है, उससे आप सब जगह पहुँच जाएंगे, मेरे फ़ोन नंबर पर भी, मेरे YouTube वीडियो पे, सब जगह, ठीक है। तो बस बच्चों, मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। सत्यमेव जयते, धन्यवाद।